नमस्कार दोस्तों, Digital Master के एक नए लेक्चर में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, पिछले लेक्चर में हमने सीखा रूट एट को इरेशनल कैसे प्रूव किया जाए। आज के लेक्चर में हम सीखेंगे थ्री प्लस रूट टू इस नंबर को इरेशनल प्रूव कैसे किया जाए। दोस्तों, यहाँ पर जब हम इस प्रॉब्लम को सॉल्व करते हैं तो सबसे पहले एक हमें अजम्पशन करना पड़ेगा। Assume that three plus root two is a rational number. अब यहाँ पर हमने ये जो अजम्पशन किया है, इस अजम्पशन को हम स्टेटमेंट नंबर वन देंगे। तो क्या हम थ्री प्लस रूट टू को p बाई क्यू ऐसे लिख सकते हैं, जहां पर q is not equal to zero, p and q are coprimes. Coprimes मतलब इनको कट कटा के यहां तक हम लेके आए हैं। इसको हम देते हैं स्टेटमेंट नंबर टू। अब दोस्तों, हमें ये पता है कि रूट टू Irrational Number है, लेकिन हमें ये नहीं पता कि three plus root two irrational number है कि नहीं, क्योंकि हमने अब तक rational number plus irrational number, rational number minus irrational number या फिर रैशनल नंबर और Irrational Number के जो मल्टीप्लिकेशन और डिवीजन की ये जो प्रॉपर्टीज होती है उनको अब तक हमने डिफाइन नहीं किया है। तो इसलिए हम डायरेक्टली ये नहीं कह सकते कि रैशनल नंबर और Irrational Number का जो सम है या फिर एडिशन है उसको हम इरेशनल कहते हैं। इसलिए हम क्या करेंगे, हम सिर्फ इतना फोकस करेंगे कि रूट टू जो है वो इरेशनल है, इतना हमारे पास नॉलेज है। अब हमें क्या करना है दोस्तों, थ्री को राइट साइड में लेके जाना है, इसी इक्वेशन को एडजस्ट करना है, रीएडजस्ट करना है, शफल करना है। तो क्या आएगा हमारे पास, root two is equal to p divide by q minus three. अब देखो, p divided by q एक रैशनल नंबर है, थ्री एक रैशनल नंबर है। तो अगर हम रैशनल नंबर्स की एडिशन करें या सब्ट्रैक्शन करें या मल्टीप्लिकेशन करें या डिवीजन करें, एक्सेप्ट डिवीजन में डिनोमिनेटर में जीरो ना हो, तो वो सारे रैशनल नंबर्स ही आते हैं। इसका मतलब ये जो हमारा पूरा नंबर है वो रैशनल हो गया, और हमें पता है कि रूट टू इरेशनल है, तो ये जो हमारी लेफ्ट हैंड साइड है वो इरेशनल हो गई। अब जब हमारे इक्वेशन में लेफ्ट हैंड साइड इरेशनल है और राइट हैंड साइड रैशनल है, तो ये इक्वेशन करेक्ट तो नहीं हो सकता। इसका मतलब जो हमारा इक्वेशन है वो गलत है। Therefore root two is equal to p divided by q minus three is wrong. इसी का मतलब क्या है, ये रॉन्ग क्यों हुआ? Because of our assumption. हमने गलत चीज अज्यूम कर ली, इसलिए हम आगे जाके गलत साबित हो रहे। तो हमें सही साबित करने के लिए क्या करना होगा, जो हमने अजम्पशन किया शुरू में उसको दुरुस्त करना होगा। तो हमारा अजम्पशन था कि assume that three plus root two is a rational number which is wrong, therefore three plus root two is an irrational number. ये हो गई दोस्तों हमारी प्रूफ। अब इसमें आपको यहाँ पर कोई भी अलग नंबर दिया जाए, मान लो यहाँ पर थ्री प्लस रूट फाइव हो, थ्री प्लस रूट एट हो, फाइव प्लस रूट फाइव हो, फाइव प्लस रूट एट हो, फाइव माइनस रूट एट हो, ऐसे कोई भी नंबर अगर आपको चेंज करके दिया जाए तो भी आप एग्जैक्टली इसी तरीके से ये प्रूव कर सकते हो कि जो आपको नंबर दिया गया है वो इरेशनल है।
अब मैं आपको एक सवाल पूछता हूं, इसका मुझे आप कमेंट सेक्शन में जवाब देना। हमारे पास मान लो ऐसा नंबर है फाइव प्लस रूट नाइन, ठीक है, क्या ये नंबर रैशनल है या इरेशनल है? इसका आंसर आपको कमेंट सेक्शन में लिखना है। दोस्तों अब रैशनल इरेशनल प्रूव करने के जो बहुत सारे एग्जांपल्स थे वो हमने देख लिए हैं, इसमें बस इतना ही है। अगर आपको एक बार में अच्छे से समझ नहीं आए तो दोबारा देखो। पहली बार देखते टाइम बहुत लोग फोकस से नहीं देखते, इसलिए समझने में थोड़ी सी दिक्कत होती है, दूसरी बार में पक्का समझ आ जाएगा। अगर दूसरी बार में भी समझ नहीं आता है तो आपका जो भी डाउट है, जहां पर भी आपको समझने में दिक्कत हो रही है, कमेंट सेक्शन में लिखो। अब तक चैनल पर जितने लोगों ने कमेंट किया है सबको मैंने रिप्लाई कर दिया है, तो जाहिर है आपको भी रिप्लाई मिल जाएगा। अगर अर्जेंट कुछ पूछना है तो सोशल मीडिया पर मुझे मैसेज करके पूछ सकते हो। मैंने अपने सारे सोशल मीडिया हैंडल्स डिस्क्रिप्शन में दे रखे हैं, वहां पर आप मुझे मैसेज कर सकते हो। आज के लेक्चर में बस इतना ही, मिलते हैं अगले लेक्चर में। तब तक आप हंसते रहो, खेलते रहो और हमेशा की तरह सीखते रहो।